सिंग के पेच सुनिये दो मिली अध्यक्षा अध्यक्षा बोलिया आरत बंद के दोड़ा में सारे देश पे हुई कुछ हिंसा की खत्नाओं के तंबंद में मैं अपना व्यक्तम में देने के लिए खड़ा हुआ हूँ मैं सभी सम्वाली सदस्यों से अपील करना चाता हूँ बहुती गंधीर विशय पर मैं स्टेट्मेंट देने के लिए खड़ा हुआ हूँ तिर्पियाव सदन में शांती ब्यूस्था बनाए रखें बहुत या कल देश के कई हिस्सों में हिंसा युँ आप जनी की खत्नाएं हुई है भारत बंद के दौरान हिंसा की घट्टाओं में आज लोगों की बिर्क्ति हुई है मद्द प्रदेश में छे उत्तर प्रदेश में एक अथा राजस्थान में एक इसके आलावा बंद के दौरान भीड तथा पुलिस में कई जगों पर टक्राओं की भी घट्नाएं हुई है मैं सबसे पहले घट्नाओं में बित लोगों के परिजनों के प्रति संबेजना व्यक्त करना चाहता हूँ मैं यह भली मात समझता हूं कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद लोगों के मन में व्यापक रोष है इस केस में भारत सरकार पार्टी नहीं थे इस फैसले के गुरुद लोग चिंतित होकर सरकों पर उतर आये हैं मैं यह भारत सरकार की तरफ से कहना चाहता हूँ कि स्प्रीम को तथा तुप्रियस्ती तथा यस्ती सब्दाय के लोगों को सम्भिधान द्वारा जो प्रडेक्शन दिया दिया है सरकार उसके प्रफी पूरी प्रवाब से प्रजिवन दिया है मैं इस सदन के बादगं से आपको विश्वाद दिलाना चाहता हूँ कि हमारी सरकार ने यस्ती यस्ती प्रेवेंशन आफ एक्रसिटी एक कोई भी डाइलूशन नहीं किया है बलकि हमारी सरकार ने कारेवार समालते ही इस संदर्ध में यस्ती यस्ती प्रेवेंशन आफ एक्रसिटी एक के मौजूदा प्रावधान का अलोखन किया और निरने लिया कि इनको और भी इस्टेंडन किया जा अता है 2015 में हमारी सरकार ने दा सिडूल कास्ट एंड दा सिडूल ट्राइब्स प्रेवेंशन अप अट्रोसिटी अबेंडमेंट एक्ट भी पारिद किया इसके द्वारा यस्टी यस्टी प्रेवेंशन अप अट्रोसिटी एक्ट में नए अफेंसेज को जोड़ा गया जो पहले नहीं थे यह भी पाया गया कि दोसियों को सयाद देने में विलंब होती है या चार्ज इस्टेबलिस ही नहीं हो पाता है क्योंकि विक्टिम अथवा विक्टिम जो कि पहले ही सोसित हैं पर जोर दबाव देकर शुप कराने का प्रयाद किया जाता है इसलिए इस संसोधन द्वारा वितनेस्ट प्रोटेक्शन का भी प्राविधान हमारी सरकार में किया है अध्यक्शन होने है इतना ही नहीं बलकि हमारी सरकार में यहवी किया है प्रीटो को दियानेवाली राहत की राती में भी हम लोगों ने पढ़ोत्तरी किया हमने यहवी क्रावधान किया कि इस पार्यूं को लागू करने में लापरवाह कि हमारी सरकार यसी यस्टी के हितों के प्रती पूरी तरह के प्रतिबंद है मामनी तरभुचन आले के फैसले के तुरंट बाद यह निर्णे लिया गया कि हमारी सरकार इसके खरद पुनर विशार याज का दाखिल करें गई और मैं यह सदम को सुचित करना चाहता हूँ कि यह आज का दो अप्रेल को अध्यक्ष बहुलिया राखिल कर दी गई लर्नेड अटर्नी जनल ने गॉर्मेंट के बिहाफ पर औरेबल स्प्रिंग कोट से आध्रह किया है कि रेविव पोटीशन पर सीजर सुनवाई प्रारंब की जाए औरेबल स्प्रिंग कोट ने अपनी समध यताते हुए आज यही दो बज़े से रेविव पोटीशन की काईस से नहीं बज़ जाता हुए मैं यह भी असपश्ट करना चाहता हुए माननी सुप्रीम कोट का जैज्जमेंट 20 मार्च 2018 को आया इसके परां मार्च 6 वर्किंग डेज के अंदर पूरी तक परता और प्रतिवड़ता के साथ समस्त तक्रियाओं और कानूनी परामर्स की कारवाई को पूरा करते हुए 24 2018 को केंदर सरकार की और से रियविट पर्टिशन डायर कर दी गई मैं यह भी बताना चाहता हूँ कि आरक्षन को लेकर भी जो तरह तरह की अफ़ाएं फैलाई जा रही हैं वह पूरी तरह से बेमुलियाद हैं और मिरद है हमारी सरकार यसी यस्टी के हितों की रक्षा के प्रपीर पूरी तरह से सम्वेदन शील है और मैं सभी देश के अब्यक्ट पोड़ आपील करता हूँ कि वह शांतियों स्यंग बनाए रखे हैं हमने सभी राजियों को शांती बनाए रखने के लिए एडवाजरी भी जारी की है हमने शांती बहार करने के लिए राजियों ने जो भी मदद बाई है तक परता पुर्वक उसे उप्रब् गरिहां कराले मामले पर नजर बनाए रख दूए है कता राजियों के हम लगातार संपरक में हैं मैं सदन के माद्यों से कमस्त देश वाशियों से शांती बयुषाब बनाए रखने की खथा आप्शी ब़ाई चारां बनाए रखने की अध्यक्षमहों ने अपील करता हूँ और साके ही मैं सभी राइनेतिक गलों से भी अध्यक्शना उड़ा अपील करना शाहता हूं कि वे देश ने शांती विवस्था तथा भाई शाराब बनाने में वे पूरी तरह से वस्थायोग करें भन्ने वादा